इसके पहले हम लोगों ने जोड़ घटाना गुणा भाग में दो वीडियो में मैंने पढ़ लिया था। उसके आगे जो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो प्राकृतिक पूर्ण पूर्णांक तथा परिमेय संख्याओं की अवधारणा है। अर्थात इस टॉपिक को हम तीन अध्यायों में बांट बांट कर अलग अलग टाइप से पढ़ेंगे, क्योंकि CTET और UPTET में जो परीक्षा का प्रश्न का लेवल है वास्तव में हमें तो लगते हैं बहुत कड़े प्रश्न होते हैं, लेकिन यह है जो मैं आपको डेटा पूरा पढ़ा रहा हूँ ये एनसीईआरटी पैटर्न पर है और ये प्राथमिक की किताबों से लिया गया है। तो हम चलिए एक एक करके पढ़ते हैं। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक अगर आप देखिएगा, क्योंकि अगर आपको गणित नहीं आती और आप चाहते हैं गणित बेहतर स्कोर करें तो हमारी वीडियोज आपके लिए सबसे ज़्यादा मददगार साबित होंगी। और अगर गणित आपको पहले से आती हैं तो हर एक छोटी छोटी चीज़ों को मैंने यहाँ पे जोड़ा है जो सभी बड़ी किताबों में आपको देखने को नहीं मिलती। चलिए आइए देखते हैं। सभ्यता में विकास होने के साथ साथ अंकों का उपयोग प्राचीन समय से चला रहा है। हमें जानते हैं सभ्यता के विकास होने के साथ साथ अंकों का उपयोग प्राचीन काल से चला रहा है। प्राचीन समय में संख्याओं को व्यक्त करने के लिए पत्थरों, गोलियों, इत्रों और कौड़ियों आदि का प्रयोग किया जाता था। इसके बाद चिन्हों का प्रयोग किया जाने लगा। इन चिन्हों में सुधार होते होते इन्होंने अंक का रूप ले लिया। इन्होंने क्या ले लिया? अंक का रूप ले लिया। फिर हम आगे देखते हैं कि अंकों से संबंधित जानकारी को हम संख्या विधि कहते हैं। अंकों से संबंधित जानकारी को हम क्या कहते हैं? संख्या विधि कहते हैं। मनुष्य के जीवन में प्रतिदिन गिनने, मापने, तौलने की आवश्यकता होती है। इनका ज्ञान हमें कहाँ से होता है? गणित से होता है। कहाँ से होता है? गणित से होता है। आइए सबसे पहला प्रश्न उठता है हमारे मन में कि संख्या किसे कहते हैं, क्योंकि यह प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है। आप प्रीवियस ईयर के पेपर अन्य राज्यों को भी देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि संख्या और संख्यांक में क्या अंतर है। आ जाइए हम इन दोनों बातों को स्पष्ट करते हुए पढ़ते हैं। संख्या क्या है, संख्यांक क्या है। संख्या किसे कहते हैं? कितनी वस्तुएं हैं जिसका बोध होता है उसे संख्या कहते हैं। कितनी वस्तुएं हैं, हाउ मेनी गोट्स, ये किससे होता है? उसे संख्या कहते हैं, नंबर कहते हैं। जबकि संख्यांक नंबरल्स किसे कहते हैं? संख्याओं को जिन संकेतों द्वारा व्यक्त करते हैं उन्हें संख्यांक कहते हैं। संख्यांक का अर्थ संख्या को लिखने में प्रयुक्त अंक, माने संख्याओं को लिखने में जितने अंकों का प्रयुक्त होता है उन्हें हम संख्यांक कहते हैं। अर्थात जिन संकेतों द्वारा व्यक्त करते हैं उन्हें हम संख्यांक कहते हैं। ठीक है, फिर आगे देखा हम लोगों ने, सबसे छोटी संख्या प्राप्त करने के लिए शून्येतर शून्य शून्य को छोड़कर अन्य सभी अंकों को बाईं ओर से आरोही क्रम में बढ़ते हुए लिखा जाता है। शून्य को छोड़कर सभी अंकों को बाईं ओर से आरोही क्रम में लिखा जाता है। ठीक, कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिर हम देखते हैं कि सबसे बड़ी संख्या प्राप्त करने के लिए दिए गए अंकों को बाईं ओर से अवरोही क्रम में घटते हुए में लिखा जाता है। इसके बारे में आगे हम लोग एक एक क्रम से देख लेंगे। अब आगे जो हम लोग को पढ़ना है वो पढ़ना है प्राकृतिक संख्या या नेचुरल नंबर। क्या पढ़ना हम लोग को? प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर पढ़ना है। तो प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? वे संख्याएँ जो वस्तु गिनने में प्रयुक्त की जाती है, अर्थात गिनती की संख्याओं को हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं, अथवा प्राकृतिक संख्याएँ अथवा धन पूर्णांक कहलाती है। प्राकृतिक संख्या इन्हें कहते हैं, इन्हें हम धन पूर्णांक भी कहते हैं। इनको एक, दो, तीन, चार आदि के रूप में निरूपित किया जाता है। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है। सभी प्राकृतिक संख्याओं के संग्रह को यन से, कैपिटल यन से निरूपित करते हैं। जितने भी प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह होता है उन सभी को कैपिटल यन से निरूपित करते हैं। फिर हम देखते हैं, चूंकि यन अपरिमित राशि है, इसका मान नहीं बदल सकता, अतः प्राकृतिक संख्याओं को धन पूर्णांकों की संख्या अनंत होती है। आप जानते हैं जो पूर्णांक, धन पूर्णांक होते हैं उनकी संख्या जो होती है वो अनंत होती है। फिर हम आगे देखिए, प्राकृतिक संख्याओं को धन पूर्णांक भी कहते हैं। इन संख्याओं को आई प्लस और जेड प्लस से भी निरूपित किया जाता है, क्योंकि धन पूर्णांक होते हैं इसलिए आई प्लस और जेड प्लस से भी निरूपित किया जाता है। आगे देखते हैं प्राकृतिक संख्याओं के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। इसे अब नोट डाउन कर लीजिएगा, इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा, क्योंकि आपके सभी परीक्षाओं में काम आएगी, और इसे सभी साथियों को अपने शेयर कर दीजिएगा। और इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, E-Learning With Durgesh के साथ आप जुड़ जाइएगा तथा इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल तथा साथ ही साथ Facebook page E-Learning With Durgesh पे भी उपलब्ध है। तो अगर आप फेसबुक यूजर है तो E-Learning With Durgesh आप इसे जरूर जुड़िएगा। आगे हम लोग देखते हैं आई प्लस जेड प्लस अथवा एन को ये एक दो तीन चार पाँच छः अनंत तक, अर्थात ये क्या है, प्राकृतिक संख्याएँ हैं। आगे देखते हैं हम लोग, किसी संख्या में एक जोड़ने पर प्राप्त संख्या पूर्व संख्या की परवर्ती संख्या होती है। इसे हम अनुवर्ती संख्या के नाम से भी जानते हैं। जब किसी संख्या में एक जोड़ दिया जाए तो जो संख्या प्राप्त होती है उसे परवर्ती संख्या कहते हैं। कौन संख्या? परवर्ती संख्या कहते हैं। इसे अनुवर्ती संख्या के नाम से भी जाना जाता है। जैसे पाँच की परवर्ती या अनुवर्ती क्या होगी, प्लस एक अर्थात छः होगी। ठीक, अब आगे देखते हैं दूसरा पॉइंट, किसी संख्या में से एक घटाने पर प्राप्त संख्या पूर्ववर्ती संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? पूर्ववर्ती कहलाती है। ठीक है, जैसे पाँच की पूर्ववर्ती माइनस एक कर देंगे तो क्या हो जाएगा, चार।
आगे देखते हैं, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, ये आप जानते हैं सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक होती है और सबसे बड़ी अनंत होती है, आपको पता ही है। किसी भी संख्या के दाईं ओर उसकी परवर्ती संख्या तथा बाईं ओर पूर्ववर्ती संख्या होती है। जैसे यहाँ पे दिया पाँच छः सात आठ नौ, तो सात के दाईं तरफ उसकी परवर्ती संख्या होती है, जबकि बाईं तरफ उसकी पूर्ववर्ती संख्या होती है। कि गिनती संख्या हम जानते हैं प्रत्येक संख्या में एक जोड़ने पर अगली संख्या प्राप्त हो जाती है। इसके बारे में आगे पढ़ेंगे हम लोग अगले अध्याय में, क्रमागत संख्याएं क्या है, परिमेय क्रमागत संख्याएं किसे कहते हैं, उन सभी तथ्यों को हम लोग इसके बाद जो वीडियोज लिखेंगे वहाँ पे इसे हम हर एक बारीकी को पूरे ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। और ये वीडियो आपके CTET के लिए महत्वपूर्ण रूप से बनाया गया है, लेकिन यूपी टेट के सिलेबस में भी इस बार सम्मिलित कर लिया गया है, इसलिए इस वीडियो की महत्व और बढ़ जाती है। फिर आगे देखते हैं हम लोग, फिर अगले देखा है कि संख्या में एक जोड़ने पर अगली प्राकृतिक संख्या प्राप्त हो जाती है। देख रहे हैं यहाँ पे कि संख्या में एक जोड़ने पर अगली संख्या प्राप्त हो जाती है। फिर किसी भी प्राकृतिक संख्या को अगली संख्या को क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्या होती है। कोई भी प्राकृतिक संख्या सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या नहीं होती, क्योंकि उसकी अगली संख्या उससे भी बड़ी होती है। माने अगर यह कह दिया जाए कि कोई भी संख्या सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या है तो वो गलत होगी, क्योंकि उसमें जैसे हम एक जोड़ते हैं उससे अगली संख्या प्राप्त हो जाती है, उससे बड़ी होती है, इसलिए सबसे बड़ी संख्या जो प्राकृतिक संख्या होगी वो अनंत होगी। आगे देखते हैं कि संख्या रेखा पर प्रत्येक प्राकृतिक संख्या अपनी बाईं ओर प्राकृतिक संख्या से बड़ी तथा दाईं ओर प्राकृतिक संख्या से छोटी होती है। जैसा कि मैंने बताया कि अगर जैसे यहाँ पे हमने पाँच छः सात आठ नौ अगर संख्या रेखा की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या रहा है कि बाईं ओर संख्या से बड़ी, से बाईं ओर संख्या क्या है, ये बड़ी है, और दाईं ओर से क्या है, छोटी है, ठीक है। आगे देखते हैं, एक की कोई पूर्ववर्ती संख्या नहीं होती, मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक की कोई भी पूर्ववर्ती संख्या नहीं, ये नहीं कि एक में से एक घटा दे तो जीरो, एक की कोई पूर्ववर्ती संख्या नहीं होती। ये एकदम लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा और रट लीजिएगा, नहीं तो बाद में आपको दिक्कत होगी। आगे देखते हैं हम लोग, एक के अतिरिक्त सभी प्राकृतिक संख्या को ठीक पहले प्राकृतिक संख्या जो होती है वो क्या होती है, परवर्त पूर्ववर्ती संख्या होती है। माने एक के अतिरिक्त जितनी भी संख्याएं होती हैं उसकी ठीक पहले की जो संख्या होती है वो पूर्ववर्ती होती है, क्योंकि उसमें से एक कम होता है, एक घटा हुआ होता है, लेकिन एक सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है, इससे छोटी प्राकृतिक संख्या हो ही नहीं सकती, इसलिए एक की कोई पूर्ववर्ती संख्या नहीं होती। प्राकृतिक संख्या के ठीक बाद की जो प्राकृतिक संख्या होती है उसे अनुवर्ती संख्या कहते हैं। जैसे मैंने बताया किसी भी प्राकृतिक संख्या में एक जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त होती है वह संख्या की अनुवर्ती संख्या होती है, ठीक, उसे परवर्ती संख्या के नाम से भी जाना जाता है। एक छोटा सा प्रश्न आप बताइएगा कि आठ सौ निन्यानवे के परवर्ती की पूर्ववर्ती कौन सी संख्या होगी? आठ सौ निन्यानवे की परवर्ती की पूर्ववर्ती संख्या क्या होगी? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइए, हम भी आपके कमेंट का इंतजार कर रहे हैं। आगे आता है पूर्ण संख्याएं। क्या आता है? पूर्ण संख्या है। अच्छा, पूर्ण संख्या बताने से पहले हम आपको बताएं, अगर आप ये वीडियो देखिएगा तो अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा, क्योंकि जब भी हम वीडियो लाइव होते हैं या वीडियो आपको मिलती है उसकी नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाती। उसलिए आप अगर टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल कर लेंगे तो वहाँ पर आप उसकी लिंक मिल जाएगी और हमारे Facebook page E-Learning With Durgesh पे भी उसकी लिंक उपलब्ध हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं हम लोग पूर्ण संख्या, जिसे होल नंबर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, यदि धन पूर्णांकों के समूह में, यदि धन पूर्णांकों के समूह में शून्य को भी सम्मिलित कर लिया जाए तो जो नया समूह होगा उसे हम क्या कहेंगे? पूर्ण संख्या कहेंगे। अर्थात जीरो सहित प्राकृतिक संख्या या जीरो सहित गिनती की संख्याओं को हम पूर्ण संख्या कहते हैं। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर। जीरो सहित प्राकृतिक संख्या को या जीरो सहित संख्या को क्या कहते हैं हम? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। यहाँ से आगे बढ़ें, इसे सभी साथियों को अपने शेयर कर दीजिएगा। और ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए आप नंबर देखिए, हल्का हल्का दिख रहा है, six three zero six three दिख रहा है ना अंदर से, इस नंबर पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। आइए आगे देखते हैं हम लोग। शून्य पूर्ण संख्या है, प्राकृतिक संख्या नहीं, याद रखिएगा। शून्य एक पूर्ण संख्या है, प्राकृतिक संख्या नहीं है। ठीक, सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती हैं, सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती हैं, इसका विपरीत सत्य नहीं है, क्योंकि यह कहना कि सभी पूर्ण संख्याएं एक प्राकृतिक संख्या होती है यह गलत हो जाएगा, क्योंकि जीरो एक पूर्ण संख्या है लेकिन प्राकृतिक संख्या नहीं है। आगे देखते हैं हम लोग, शून्य सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। शून्य क्या है? सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। और प्राकृतिक संख्या क्या है? तो आप कमेंट करके बताइएगा कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या है। आइए पूर्णांक की बात करते हैं, बाकी नियम प्राकृतिक संख्या जैसा ही है। आगे देखते हैं हम लोग पूर्णांक। ठीक, इंटीजर्स क्या है? संख्याओं का ऐसा संग्रह जिसमें ऋण पूर्णांक, शून्य पूर्णांक और धन पूर्णांकों को मिलाकर या सम्मिलित किया जाता है उसे हम पूर्णांक कहते हैं। इसे आई तथा जेड से प्रदर्शित करते हैं। पूर्णांक संख्या आई तथा जेड है। यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे अगर संख्या रेखा प्रदर्शित करते हैं, जीरो के दाईं तरफ, जीरो के बाईं तरफ, माने इधर है आपका ऋण पूर्णांक, शून्य पूर्णांक, फिर धन पूर्णांक, मिलाकर पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। फिर हम देखते हैं धन पूर्णांक क्या है, पॉजिटिव इंटीजर। सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है? धन पूर्णांक। सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या है? धन पूर्णांक कहलाती है। ऐसा ऊपर हम लोगों ने देख लिया था। ऋण पूर्णांक क्या है?
सभी ऋणात्मक संख्याएँ, सभी ऋणात्मक संख्याएँ ऋण पूर्णांक कहलाती हैं। माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। आगे हम लोग पढ़ेंगे, तब तक हमें ये बताइएगा सबसे छोटी ऋण पूर्णांक क्या होती है? सबसे छोटी ऋण पूर्णांक क्या होती है? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और सबसे बड़ी क्या होती है? शून्य न तो धन पूर्णांक है न ही ऋण पूर्णांक, जानते रहिएगा शून्य न तो धन पूर्णांक है न ऋण पूर्णांक। आइए देखते हैं एक सरल पूर्णांक रेखा पर पूर्णांकों का निरूपण। आइए आगे पढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> आगे हम देखा हम लोगों ने कि एक सरल रेखा पर पूर्णांकों का कैसे निरूपण किया जा सकता है। पूर्णांकों का अध्ययन करने के बाद इन पूर्णांकों का आलेख एक सरल रेखा पर करते हैं। आइए कैसे करते हैं, एक सरल रेखा खींचिए जिसका दोनों ओर अनंत तक विस्तार के तीर लगाइए और निम्नलिखित चित्र बनाइए। ये एक चित्र आपके सामने बना, यही प्रश्न बनेगा चित्र। एक कुछ देर पहले हमने एक प्रश्न दिया था, जैसे यहाँ पे अभी बताते कौन सा प्रश्न था। यहाँ पे देखिए जीरो हो गया, इसके दाएँ तरफ बढ़ेंगे धनात्मक नंबर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, माने यहाँ से धन पूर्णांक है, प्राकृतिक संख्या है। जीरो को सम्मिलित कर लिए तो पूर्ण संख्या है, इधर माइनस संख्या है। तो हमने ये पूछा था कि सब, अभी आगे बता देते हैं, पहले पढ़ा लेते हैं फिर हम प्रश्न का जवाब देते हैं आपको। उपरोक्त सरल रेखा पर केवल बिंदु P लिया है तथा उसको शून्य से प्रदर्शित किया गया। देखिए P लिया है उसे शून्य से प्रदर्शित किया गया है, या प्रदर्शित कीजिए। अब दी गई सरल रेखा को बिंदु P से शुरू करके दोनों दिशाओं में किसी स्थिर इकाई जैसे वन सेमी दो सेमी, मतलब जो भी स्थिर इकाई हो, मतलब दोनों की जो बीच की दूरी हो सदैव इक्वल हो, चाहे दो सेमी तीन सेमी एक सेमी, माने दूरी आपस में बराबर होनी चाहिए। विभाजित कर लें। अब एक इकाई की लंबाई, दो इकाई लंबाई, तीन इकाई लंबाई बिंदुओं को P के दाहिनी ओर पूर्णांक से दर्शाइए, मतलब P के दाहिनी ओर पूर्णांक से और इधर ऋण पूर्णांक से दर्शाइए। पूर्णांक को सरल रेखा पर प्रदर्शित करते हैं और फिर क्या करेंगे, फिर P के बाईं ओर आइए, ऋणात्मक रेखाओं से प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ पे हमें देखने को क्या मिला, मुख्य बातें क्या क्या मिली वो देखते हैं हम लोग। चूँकि सरल रेखा दोनों दिशाओं में अनंत तक विस्तारित है, मतलब यहाँ से देखेंगे तो ये, ये भी अनंत तक है, ये भी अनंत तक, माने दोनों तरफ तीर का मुख खुला होना माने अनंत तक विस्तारित है। अतः सरल रेखा पर सभी पूर्णांक निरूपित हैं। उपयुक्त चित्र दर्शाता है कि पूर्णांक में न तो सबसे पहला न सबसे छोटा कोई पूर्णांक है। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे न सबसे छोटा है न यहाँ सबसे छोटा है। आइए देखते हैं। बिन मतलब यहाँ पे देखिए चित्र दर्शाता है, उपयुक्त चित्र दर्शाता है कि पूर्णांक में न तो सबसे पहला न सबसे छोटा कोई पूर्णांक है, न तो सबसे बड़ा न तो अंतिम कोई पूर्णांक है। बिंदु P अथवा शून्य बिंदु को मूल बिंदु कहते हैं। P बिंदु जो है शून्य बिंदु है, उसे क्या कहते हैं, इस बिंदु को मूल बिंदु के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। फिर शून्य के दाईं ओर आधी रेखा सरल रेखा धनात्मक को अर्धरेखा कहलाती है, जबकि शून्य के बाईं ओर आधी सरल रेखा अर्ध ऋणात्मक अर्धरेखा कहलाती है। सरल रेखा जो, जो पूर्णांक अथवा संख्याओं को प्रदर्शित करती है संख्या रेखा कहलाती है। ठीक, अब यहाँ पे कुछ जानने योग्य बातें अगर यहाँ से पूछा जाए, सबसे बड़ी धन पूर्णांक, सबसे बड़ी जो धन पूर्णांक होती है वो अनंत होती है, सबसे छोटी धन पूर्णांक एक होती है। लेकिन अगर ऋण पूर्णांक पे पूछा जाए सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक, तो याद रखिएगा सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक माइनस एक होती है, इससे बड़ी कोई ऋण पूर्णांक हो ही नहीं सकती। जबकि अगर ये प्रश्न पूछा जाए सबसे छोटे ऋण पूर्णांक क्या है, तो सबसे छोटी जो ऋण पूर्णांक है वो क्या है, अनंत है। क्या है, अनंत है। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है, वैसे परिमेय संख्या भी हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ देर बाद पुनः एक बार और हम लोग परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या के बारे में विस्तृत रूप से पूरा गुणधर्म को पूरा पढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल अभी आ, एक बार हम इसको पूरा पढ़ लेते हैं परिमेय संख्या क्या है, क्योंकि ये ऐसा अध्याय है जहाँ से प्रतिवर्ष प्रश्न आते हैं, मतलब ऐसा कोई वर्ष नहीं रहा है जहाँ से प्रश्न ना आए हो। ठीक है, तो पर, परिमेय संख्या को हम विधिवत रूप से पढ़ेंगे, लेकिन तब तक के लिए आइए निम्नलिखित बातों को ध्यान से देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। परिमेय संख्या किसे कहते हैं, रेशनल नंबर। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से यूपीटीटी में लगातार तीन वर्षों से प्रश्न आता है। CTET UPTET का एक ऐसा अध्याय है जहाँ से कोई भी वर्ष कोई भी रहा हो, लेकिन प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए आइए तब इनको तो देख लेते हैं, जब इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो। हम पूर्णांक के विषय में जानकारी ले चुके हैं, पूर्णांक क्या होता है, किंतु एक प्रश्न उठता है कि पूर्णांकों में भाग की संक्रियाएं क्यों नहीं होती। लेकिन एक प्रश्न ये उठा है कि पूर्णांकों में भाग की संक्रियाएं क्यों नहीं होती है। ठीक, फिर देखते हैं, वास्तव में पूर्णांक में भाग की संक्रियाएं परिभाषित नहीं है, क्योंकि यदि हम आठ को चार से भाग देते हैं तब परिणाम दो प्राप्त होता है। यदि हम आठ को चार से भाग देते हैं तो परिणाम दो प्राप्त होता है, दो प्राप्त करते जो कि पूर्णांक नहीं है। ठीक है, तो हमने देख लिया कि किस प्रकार से भाग देने पर संख्याएं, अतः पूर्णांकों को भाग की संक्रिया सदैव सत्य नहीं है, अतः पूर्णांकों के लिए भाग की प्रक्रिया सत्य नहीं है। ठीक, ये तो ये पूर्ण संख्या है या प्राकृतिक संख्या है, धन पूर्णांक है। इसी कारण पूर्णांकों के क्षेत्र का विस्तार पूर्णांक में भाग की संक्रियाओं को परिभाषित करने के लिए किया गया है। ये विस्तारित संख्याएं परिमेय संख्या कहलाती हैं। किसी भी पूर्णांक अथवा पूर्णांकों किसी अन्य पूर्णांक अथवा पूर्णांक की शून्य के अतिरिक्त, इस बार पूछा प्रश्न था, शून्य के अतिरिक्त से भाग करने पर परिमेय संख्याओं का एक समुच्चय बनता है। मतलब एक लाइन में कह दें कि वे सभी संख्याएं भिन्नात्मक संख्याएं जिनका अंश और हर सदैव पूर्णांक हो, परिमेय संख्याएं कहलाती हैं। इसे हम हमेशा P बटे Q के रूप में निरूपित करते हैं या व्यक्त किया जाता है।
इसे यहाँ पे दिया गया है। वे वे संख्याएँ जिनको p बटे q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है परिमेय संख्याएँ कहलाती हैं, जहाँ पे p और q हमेशा क्या होनी चाहिए, एक पूर्णांक होने चाहिए, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं। तथा क्यू शून्य पूर्णांक नो, माने क्यू जो हो, क्यू का मान q not equal to zero, माने जो क्यू हो वो कभी जीरो के बराबर ना होने पाए। जैसे यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल दिया गया है, एक बटे दो, एक बटे चार, दो बटे तीन, माइनस छः बटे उन्नीस, माइनस पाँच बटे दो, माने सभी संख्याएँ क्या है, ये सभी एक पूर्णांक है, सभी क्या है, पूर्णांक संख्याएँ हैं। इन सभी परिमेय संख्याओं के अंश और हर पूर्णांक हैं। परिमेय संख्याओं के संग्रह को क्यू से निरूपित किया जाता है, जैसे पी बटे क्यू देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे दिया है पी और क्यू एक पूर्णांक हो, क्यू का मान कभी जीरो ना हो, इस सभी संख्याओं क्या कहते हैं, परिमेय संख्याएं कहते हैं। आगे आते हैं अपरिमेय संख्या की बात करते हैं। अब अपरिमेय संख्या तो आप जान ही गए होंगे भाई, जो परिमेय संख्या नहीं है वह अपरिमेय संख्या हो गई एक लाइन में, ये उन्हें क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्याएं कहते हैं। क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्याएं। आइए देखते हैं इनके बारे में। परिमेय संख्याएं वे संख्याएं जो परिमेय नहीं होती परंतु उन्हें संख्या रेखा पर प्रदर्शित किया जा सकता है, अथवा वे संख्याएं जिन्हें पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं। जैसे पी और क्यू परस्पर अभाज्य संख्याएं हैं, क्यू का मान जीरो नहीं, जैसे अंडर रूट दो, तीन, पाँच, ये सब क्या है, इन्हें जब भी तोड़ा जाएगा तो इनके पूर्णांक मान या पूर्ण संख्याएं मान में नहीं निकलेंगी, अर्थात जिन्हें संख्या रेखा पर प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, ये नहीं पता है ये संख्या रेखा पर किस जगह होंगी, तो इन सभी संख्याओं को हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। और पाई भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, जबकि पाई का मान बाईस बटे सात एक क्या है, परिमेय संख्या है। क्या देखा हम लोगों ने, परिमेय तो एक अपर, एक अपरिमेय संख्या है, पाई सॉरी पाई एक अपरिमेय संख्या है, किंतु जो पाई का मान है बाईस बटा सात यह एक परिमेय संख्या है। ये पाई स्वयं क्या है, एक अपरिमेय है। अपरिमेय संख्याओं के कुछ महत्वपूर्ण लक्षण हैं, उनके बारे में भी हम लोग एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। और ये परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने इसे सुन लिया तो एक कान से निकाल दूसरे कान से निकाल दिया जाए, ये नहीं, ये परीक्षा के बिंदुवार हैं और उनके हिसाब से बनाया गया है, ठीक है। और ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के लिए आपका मोस्ट वेलकम है, हमारे नोट्स भी उपलब्ध है, क्रैश कोर्स भी उपलब्ध है, अगर आप जो ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको गणित नहीं आती तो यह वीडियो आपको गणित सिखाने में सबसे ज़्यादा मददगार साबित हो सकती है। आइए हम देखते हैं, प्रत्येक धनात्मक अपरिमेय संख्या के संगत पर ऋणात्मक अपरिमेय संख्या होती है। जैसे यदि हम एक अपरिमेय संख्या है तो माइनस ए भी क्या होगी, एक अपरिमेय संख्या होगी। मतलब प्रत्येक धनात्मक अपरिमेय के संगत एक ऋणात्मक अपरिमेय संख्या भी होती है। यह आवश्यक नहीं है कि यह आवश्यक नहीं है कि दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल सदैव अपरिमेय हो। जैसे कणी में पाँच प्लस माइनस कणी पाँच ज़ीरो, लेकिन अपरिमेय ज़ीरो नहीं है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट क्लिक करके रख लीजिएगा कि यह आवश्यक नहीं है कि दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल सदैव अपरिमेय संख्या ही हो। कॉन्सेप्ट क्लियर? आगे देखते हैं हम लोग। यह आवश्यक नहीं है कि दो पर, अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल भी सदैव अपरिमेय हो, ऐसा प्रश्न पूछा जा चुका है। जैसे कणी में दो अगर गुणा कणी में दो करेंगे तो केवल दो आएगा, सॉरी बीस है, ये गलत है। कणी में दो गुणे कणी में दो करेंगे केवल दो प्राप्त होगा, यहाँ बीस नहीं होगा, सॉरी केवल दो होगा, लेकिन दो क्या है, एक अपरिमेय संख्या नहीं है, एक परिमेय संख्या है, क्योंकि इसे पी बटा क्यू माने दो बटा एक के रूप में लिखा जा सकता है। आगे देखते हैं हम लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप स्क्रीनशॉट करके रख लीजिएगा। एक अपरिमेय संख्या तथा परिमेय संख्या के योगफल और अंतर सदैव अपरिमेय होता है। जैसे एक अपरिमेय तथा परिमेय संख्या के योगफल या अंतर सदैव अपरिमेय होता है। ध्यान दीजिएगा, एक परिमेय और अपरिमेय का योगफल हो या अंतर हो सदैव अपरिमेय संख्या होती है। जैसे उदाहरण दिया है, कणी अठारह प्लस कणी में दो माइनस पच्चीस और कणी में माइनस छः चालीस, कणी में चालीस माइनस दो, ये सभी क्या है, अपरिमेय संख्याएँ हैं। आगे हम लोग देखते हैं, दो भिन्न अपरिमेय संख्याओं का भागफल सदैव अपरिमेय होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, दो भिन्न अपरिमेय संख्याओं का भागफल सदैव अपरिमेय संख्या होती है। एक परिमेय संख्या और एक अशून्य परिमेय संख्या गुणनफल सदैव अपरिमेय होती है। जैसे एक परिमेय संख्या और एक अशून्य परिमेय संख्या, सॉरी एक अपरिमेय संख्या और एक शून्य परिमेय संख्या का गुणनफल सदैव अपरिमेय होती है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, सात कणी में छह गुणा करेंगे तो क्या आएगा, सात कणी में छह गुणा करेंगे सात कणी में छह आ जाएगा। माने एक अपरिमेय संख्या और एक शून्य परिमेय संख्या, अशून्य परिमेय संख्या गुणनफल अपरिमेय संख्या होती है। नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं, ये भी एक अपरिमेय संख्या है। परिमेय तथा अपरिमेय संख्या गुणनफल अपरिमेय होता है। एक परिमेय संख्या तथा अपरिमेय संख्या गुणनफल सदैव अपरिमेय संख्या होती है। यहाँ पे हमने ये बात स्पष्ट किया, जैसे यहाँ पे दिया है, यहाँ पे अगर गुणा निशान होता तो कणी में तीन गुणे पाँच, यहाँ कणी में तीन गुणे पाँच, थोड़ा सा गलती है इसे सही कर लीजिएगा। आइए और कुछ देखते हैं। अपरिमेय संख्याओं का क्रम योग विनिमयी होता है, अर्थात किसी भी क्रम में रखा जा सकता है। बी नियम ही होता है, माने इसका कोई नियम नहीं, किसी भी क्रम में इसे रख सकते। जैसे यहाँ पे दिया है ए बटे बी प्लस सी बटे डी है, तो इसे हम लिख सकते हैं कि सी बटे डी प्लस ए बटे बी। ठीक, इसे विनियमयी है, माने इसका कोई नियम नहीं, इसे किसी भी क्रम में रख देंगे इसके उत्तर में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन ध्यान रहे, चिन्ह अगर कोई दिया है तो उसके चिन्हों के साथ उसे रखना अनिवार्य है।
फिर हम देखते हैं आगे, जोड़ का साहचर्य नियम। देखिए यहाँ पे साहचर्य नियम की व्याख्या हो जाएगी। परिमेय संख्याओं किसी प्रकार समूह बनाकर जोड़ा जा सकता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं एक बटे दो प्लस दो बटे तीन बटे पाँच प्लस दो बटे तीन, यहाँ पे देखिए इन दोनों को एक क्रम में, फिर यहाँ इसको एक क्रम में, यहाँ इसे कहते हैं जोड़ का साहचर्य नियम। साहचर्य नियम से देखिए प्रश्न पूछा जा चुका है CTET के लिए, इसलिए इसे एक बार आप जरूर से देख लीजिएगा, आपके लिए ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे हम लोग देखते हैं परिमेय संख्याओं के लिए शून्य एक तत्सम अवयव है, अर्थात शून्य को किसी परिमेय संख्या में जोड़ा जाए तो योगफल के रूप में वही संख्या प्राप्त होगी। अर्थात शून्य क्या है, एक तत्सम अवयव है, ठीक, अवयव है, याद रखिएगा उसे किसी भी परिमेय संख्या या अपरिमेय संख्या में जोड़ा जाएगा सदैव वही संख्या प्राप्त होगी। जैसे यहाँ पे दिया गया है ए बटा बी में प्लस जीरो जोड़ेंगे ए बटा बी, एक बटे छः में जीरो जोड़ेंगे तो एक बटे छः ही प्राप्त होगा। दो परस्पर विपरीत परिमेय संख्याओं को जोड़ा जाए तो योगफल शून्य होगा। देखिए तीन बटे पाँच में अगर माइनस तीन बटे पाँच को जोड़ा जाए तो क्या होगा, ये, ये इससे कट जाएगा, जीरो होगा। अर्थात दो परस्पर विपरीत परिमेय संख्याओं का जोड़ा जाए तो योगफल सदैव शून्य ही होगा। इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब जो आप देख रहे हैं ये एकदम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर आगे देखा हम लोगों ने क्या देखा कि <clears throat> परिमेय संख्याओं को गुणा करने पर, परिमेय संख्याओं को गुणा करने पर साहचर्य नियम का, अच्छा यहाँ पे दिया क्या, परिमेय संख्या गुणा करने पर विनिमय नियम लागू होता है। जैसे पाँच बटे सात में तीन बटे ग्यारह है तो इसको पलट भी कर सकते हैं, तीन बटे ग्यारह गुणे पाँच बटे सात करेंगे, इसे कहते हैं विनियम नियम लागू होता है। परिमेय संख्याओं को गुणा पर साहचर्य नियम का पालन होता है। साहचर्य नियम अभी उस कुछ देर पहले हमने देखा था, जैसे यहाँ पे है तीन बटे पाँच गुणे दो बटे सात गुणे एक बटे नौ है, इसे किसी भी क्रम में लिखा जा सकता है, इसे गुणनफल में कोई अंतर नहीं होता। देख रहे हैं यहाँ पे तीन बटे पाँच गुणे दो बटे सात एक कोष्टक में गुणे एक बटे नौ, फिर दूसरे कोष्टक में यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि साहचर्य नियम किसे कहते हैं, इसलिए इसे एक बार याद रखे रहेंगे तो आपको परीक्षा में अगर साहचर्य नियम आएगा पूछेगा तो आप प्रश्न में किसी प्रकार की कोई गलती नहीं होगी आपकी, और आपके एक नंबर आसानी से बच जाएंगे। आगे देखते हैं हम लोग, यदि परिमेय संख्याओं का योगफल का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा करे तो गुणनफल तो उन दोनों संख्याओं को तीसरी संख्या का अलग गुणा करके जोड़ने से प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे दिया है बी बटे सी में पूरे गुणे यदि ए बटे सी गुणे ए बटे बी है, इसका गुणा इसमें कर सकते हैं, इन दोनों का गुणा इसमें, ठीक, मतलब इसका जैसे यहाँ पे दिया ए गुणे अंदर सी प्लस डी, डी है, तो एक बार ए गुणे सी में फिर एक गुणे ए प्लस ए गुणे डी में। आगे देखते हैं, एक परिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल वही होगा जो भाज्य संख्या के विलोम से गुणा करने पर प्राप्त होता है। इसे ए बटे बी को अगर भागफल दिया जाए तो उसको गुणा में हो जाएगा और ये क्या होगा, दायां पद जो होता है अंश का हर और अंश का हर और हर का अंश हो जाएगा। मतलब यदि एक परिमेय संख्या को दूसरे परिमेय संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल वही होगा जो कि भाज्य संख्या के विलोम से गुणा करने पर प्राप्त होगा। किससे भाग करने पर? उसी संख्या से भाग दिया जाए तो।
तो एक संख्या दूसरी संख्या से भाग दिया जाए तो जैसे यहाँ पे दिया गया, देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यदि एक ऋणात्मक परिमेय संख्या को दूसरे धनात्मक अथवा धनात्मक संख्या को ऋणात्मक संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल ऋणात्मक परिमेय संख्या, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं तीन बटे चार भागे माइनस एक बटे दो, तो ऋणात्मक ही प्राप्त होगी, बस कॉन्सेप्ट क्लियर है। यदि दो परिमेय संख्या गुणनफल एक हो तो उनके प्रत्येक के एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं। जैसे ए बटे बी गुणे बी बटे ए है तो इसका व्युत्क्रम देखिए बी बी से कैंसिल, ए से कैंसिल, क्या आएगा, एक आएगा। अर्थात हमें कह सकते हैं कि दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक हो तो वो प्रत्येक एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं। ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट था जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था। और आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन के लिए देखिए यहाँ नीचे नंबर दिख रहा होगा आपको six three zero six three double four three six seven पे कॉल कर सकते हैं, नोट्स मंगा सकते हैं। इसकी पीडीएफ नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। टेलीग्राम में इंस्टॉल करेगा, सर्च करेगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए और E-Learning With Durgesh के साथ जुड़ जाइएगा। साथ ही साथ हमारा फेसबुक पेज है E-Learning With Durgesh, Twitter, Instagram, वहाँ भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, वहाँ पे आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। हमारी ब्रांचेज जौनपुर में चलती हैं, जौनपुर के साथ साथ, आ, इस समय वाराणसी में भी हमारी ब्रांचें चल रही हैं और जल्द ही आपके प्रयागराज में भी ओपन हो जाएगी। तो आप सभी अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। ये बेसिक गणित है, यहाँ अगर ये गणित आपको नहीं आ रहा है तो आगे आपको गणित में समस्या हो सकती है, इसलिए हम एक एक क्रम से बेसिक के लिए बढ़ रहे हैं। और आप इस वीडियो को सभी साथियों तक जरूर पहुँचा दीजिएगा। और कोई भी फीडबैक, कोई समस्या हो तो आप जरूर बताइएगा। एक छोटा सा प्रश्न हम जो आपसे पूछना चाहते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आप उसका जवाब जरूर देंगे। माइनस छः बट्टा तेरह परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। हम आपके कमेंट का इंतजार करेंगे। एक साथ आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।